हेलो प्रेंच रिख़िए निम्न परिपерь है दो दो closer करो तो अपको ये परिपथ दिया गया है मैंतार है दो ओम का प्रतिरोध है यहाँ पर चार शार ओम के दो प्रतिरोध जूड़े हुए हैं तो फ्रेंच सबसे पहले इस परपत को समझेंगे तो इसमें जो उपा नीचे जुड़े हैं यह हैं दोलों समांतर करम में यह है आपका स्रेणी करम में फ्रेंट्स यह होता है समांतर करम का सूत्र और यह है स्रेणी करम का सूत्र समांतर करण का सूत्र होता है 1 बटा र बराबर Estina प्रण पेस प्रिपत्र को तो यह दोंनों 49 अले 30 समांतर करह सुऩान के जूड़े हूए हैं तो इनका तुल्य प्रतिरोद याद करेंगे 4 आं affect दो 19 अधर 19 के दो प्रतिरोद समांतर करम में जुड़े हैं समांतर लिख लेंगे इस तरह से समांतर करम में जुड़े हैं अप्रेंट समांत्रक्रम का सूत्र होता है एक बटार बराबर एक बटार टू इस तरह लिख देंगे एक बटार बराबर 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 यहां पर एक बटार चार पर लस एक बटार चार क्यो एक बटा आरवन बराबार दो बटे चार दोनों का गुड़ा कराएंगे तो दो आरवन बराबार चार यहां से दो एक कम दो दुन्नी चार यानि की आरवन बराबार दो ओम आया अब फ्रेंड्स यहां पर यह बन गया आपका स्रेंडी करम यह हुआ स्रेंडी करम आरवन बराबर दो ओम और यहां पर भी दो ओम का दिया गया है तो इन दोनों को भी जोड़ लेंगे तो इन दोनों को जोड़ेंगे आप फ्रेंड्स लिखेंगे R1 पलस दो ओम स्रेंडी करम में जुड़े हैं स्रेंडी करम में जुड़े हुए हैं तो यहां पर R1 का मान है दो ओम पलस दो ओम बराबार आपका हो जाएगा चार ओम चार ओम आ गया अब फ्रेंट्स जिसकी यहां पर आर बराबर चार ओम हुआ आपका फाइनली फ्रेंट्स र बराबर चार ओम आया अब यहां पर सूत्र होता है परिपत्थ में धारा धारा यी तो ग्याद करने आए तो परिपत्थ में धारा लिखेंगे परिपत्थ में इद्दो धारा या फिर धारा इस तरह से लिख देंगे आई बराबर होता है बी अपान आर आई बराबर बी अपान आर वी का मान आपको दिया गया आई कितना दिया गया 10 वोल्ट यानि कि वह आंकर 10 वोल्ट है तो वी बराबर 10 होगा यहां पर 10 बटे आप बराबर कितना मिला था चार ओम 10 बटे 4 काड़ देंगे 4 दुन्नी 8 एक उदार लेंगे वहां पर तो जाएगा 4 पंचे 20 यानि कि आई बराबर दो पॉइंट पांच एंपियर आई बराबर दो पॉइंट पांच एंपियर आया तो फ्रेंट्स मिलते हैं इस्ट वीडियो में तक तक के लिए तैंक्स भार वाचिंग फ्रेंट्स